Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Suramere majjapammadatthana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Okay okay.
सब बोलिए, खूब बोलिए, जितने बोल सकते हैं उतने बोलिए।
हाँ जी सर।
ये पोर्टल रात के एक बजे, दो बजे, तीन बजे, चौबीस घंटे के लिए है, पूरे महीने, पूरे साल, नौ महीने तो हो गए हैं। और मुझे लगता है कि ये जब तक इंटरनेट रहेगा तब तक ये चलता रहेगा, इसलिए बेफिक्र रहें। जब तक आप बोलेंगे नहीं तब तक ये पोर्टल बंद नहीं होगा। खूब बोलें, बोलने की प्रैक्टिस करें। अगर बोलेंगे नहीं तो बचेंगे नहीं। जो बोल सकते हैं, जो मन में आज है वो बोलें, खूब प्रैक्टिस करें और फिर प्रैक्टिस करें अपने मोहल्ले में, अपने रिश्तेदारों के साथ, अपने दोस्तों के साथ। <clears throat> जो बोलेंगे वो बचेंगे, जो चुप रहेंगे वो मारे जाएंगे। इसलिए बोलने की शुरुआत घर से करें, अपने इस पोर्टल से करें, क्योंकि शेर के बच्चे और जो छोटे-छोटे शेरनी और शेर होते हैं वो बच्चे पहले आपस में लड़ते हैं, वहीं प्रैक्टिस करते हैं, फिर वो जाते हैं मैदान में, बड़े-बड़े शिकारों को मार लाते हैं। कोई प्रैक्टिस नहीं कराएगा आपको, चारों तरफ नेता बैठे हुए हैं, बस वन साइडेड रहता है कि वो अपनी सुनाएंगे और आप सुन के चले आइए ताली बजा के। यहाँ खूब प्रैक्टिस करिए, ये है ही मंच, इसलिए ये सभी का मंच है, समण समाज का मंच है। 22 मई 2019 एक हमारी होनहार बेटी पायल तड़वी, डॉक्टर पायल तड़वी, उसको सुसाइड के लिए मजबूर किया गया तीन महिला डॉक्टरों ने, cast के ऊपर, क्योंकि वो शेड्यूल ट्राइब थी, पहली अपनी पूरे एरिया में डॉक्टर बन रही थी अपने ट्राइब्स में, और उसको डॉक्टर नहीं बनने दिया, उसको इतना प्रताड़ित किया कि उसको खत्म कर दिया, सुसाइड हो गई। बाद में फिर सत्तर दिन बाद उन तीनों लड़कियों की जमानत भी हो गई, क्योंकि कंप्लेंट पे कोई गया नहीं हाई कोर्ट से, और उस दिन हाई कोर्ट को वहां कोई परस्यू करने वाला था नहीं, और उसकी जमानत भी हो गई। ये आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अभी-अभी यहाँ जब पोर्टल स्टार्ट हुआ महिलाओं का, तो महिलाओं की एक खुशखबरी आई कि मानसी नाम की हमारी जो बेटी है उसने एमबीबीएस में एडमिशन लिया है, और सभी ने बधाई दी, बधाई देनी चाहिए, अच्छी बात है, क्योंकि वैकेंसियां बहुत कम रह गई हैं और डॉक्टर हमारे नहीं बन पा रहे हैं क्योंकि अब पेड वैकेंसी हो रही है।
और जो पायल तड़वी को मारा गया उससे भी सबक लेना चाहिए, क्योंकि जो हमारे बच्चे मेडिकल में जा रहे हैं उनको ये समझना चाहिए कि वो मारे क्यों जा रहे हैं, या एक नया बैटल, एक नया लड़ाई जिंदगी की कैसे स्टार्ट होने वाली है, कैसे वहाँ जाति के लिए वहाँ झगड़ा होता है और जो शेड्यूल्ड cast लोग, एस सी एस टी लोग या ओबीसी लोग या सवर्ण लोग जाते हैं तो जो और लोग हैं जो सवर्ण नहीं हैं उनके पेट में क्यों दर्द होता है। ये बहाना है जो वो ये कहते हैं कि रिजर्वेशन से आए हैं। आज के समय आप खुल के कह सकते हैं कि जो इकोनॉमिक वीक सेक्शन का जो रिजर्वेशन है उसमें जीरो नंबर आने के बाद भी, या जिनके टेस्ट में जीरो नंबर आते हैं उनके बच्चे भी पैसे दे के एडमिशन ले लेते हैं। और आज की डेट में जो समण समाज के लोग हैं, S C S T O B C, उनकी हाई मेरिट जा रही है मगर उनको एडमिशन नहीं है। मगर फिर भी प्रताड़ना है, क्योंकि प्रताड़ना मार्क्स की नहीं है, प्रताड़ना आरक्षण की नहीं है, क्योंकि आरक्षण तो सभी ले रहे हैं आज के समय, क्या ब्राह्मण और क्या समण सभी ले रहे हैं। जो प्रताड़ना है वो इस बात की है कि हम इस देश के असली मालिक हैं और ये पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं और ये आगे बढ़ रहे हैं। पायल तड़वी नहीं मारी जाती। मैंने एक वीडियो बनाया था, उसमें मैंने बताया है कि हमारे बच्चे जब मेडिकल में, इंजीनियरिंग में या एमबीबीएस में जाएं, क्योंकि वो पढ़ने में इतने ज़्यादा मशगूल रहते हैं कि उनको ये पता नहीं होता कि castsystem क्या है, आरक्षण क्या है और कैसे किसी के सवाल का जवाब देना है। उनके माँ-बाप उनको बताते भी नहीं है क्योंकि वो पढ़ाई में रहते हैं और कई बार माँ-बाप छुपा भी जाते हैं कि आप आरक्षण से हो या शेड्यूल cast हो या शेड्यूल ट्राइब हो या ओबीसी हो या रिजर्व कैटेगरी से हो, और उनका चुप से सर्टिफिकेट बनवा लेते हैं और सर्टिफिकेट बनवा के उनको लगा देते हैं, एडमिशन हो जाता है। और जब वो एडमिशन लेने कॉलेज में जाते हैं तब उन्हें पहली बार पता चलता है कि वो तो रिजर्व कैटेगरी से हैं, बाबा साहब के बच्चे हैं, शेड्यूल cast हैं। तो वहाँ उनको एक साथ ही आसमान उनके सर पे गिरता है, क्योंकि बच्चे भी अपनी क्लास में ये नहीं जानते हैं कि वो शेड्यूल cast से आए हैं या रिजर्व से आए हैं, तो वो भी रिजर्व और शेड्यूल cast की बहुत ज़्यादा बुराई करते हैं बाकी लोगों के साथ में। ये टेंडेंसी महानगरों में बहुत ज़्यादा है। इसलिए उस वीडियो को जरूर दिखाना मानसी बेटा को कि पायल तड़वी नहीं मारी जाती अगर वो ये जान लेती या ये वीडियो देख लेती, काम आएगा। और सभी बच्चों को एडमिशन के दौरान वो देखनी चाहिए। जो महिलाओं का आज यहाँ दिन है और महिलाओं का दिन तीन दिन सेट है, तो महिलाएं तीन दिन लेकर खुश हैं। वो अपने चौथे दिन के लिए कोई संघर्ष नहीं कर रही हैं और अपने चौथे दिन की कोई डिमांड भी नहीं कर रही हैं। जो दे दिया उनके लिए बहुत है, आगे उनको कोई डिमांड नहीं है, कोई उनकी तरफ से डिमांड नहीं आती कि हमारा दिन बढ़ना चाहिए या घटना चाहिए या हमारा ये टाइम होना चाहिए या ये काम होना चाहिए या वैसा होना चाहिए। ये इसलिए है क्योंकि हम गुलाम इसलिए हैं, जो हम समण लोग हैं, जो मर्द गुलाम हैं वो इसलिए हैं क्योंकि हमारी औरतें गुलाम हैं।
अगर हमारी औरतों को गुलामी में आनंद ना आ रहा होता और हमारी औरतें गुलाम ना होती तो हम बहुत तेज़ी से आज़ादी हासिल कर लेते, हम बहुत तेज़ी से अपने सारे अधिकार हासिल कर लेते, मगर हमारी औरतें गुलामी को पूरी तरह से एंजॉय कर रही हैं, पूरा इसका आनंद ले रही हैं। ठीक वैसे जैसे रस्सी पड़ी हुई गाय या भैंस या बैल या बकरी या ऊँट, वो आनंद लेते हैं, चारा खाते रहते हैं और अपनी स्थिति से संतुष्ट रहते हैं। बाबा साहब ने जो धम्म दिया है, अगर उस धम्म को ध्यान से पढ़ेंगे, और पढ़ना चाहिए सबको क्योंकि बाबा साहब ने दिया है तो कोई बात रही होगी, उस धम्म में कहीं दूर दूर तक भी ऐसा जिक्र नहीं है कि महिलाएँ गुलाम हैं। दूर दूर तक मुझे एक कहानी नहीं मिली उसके अंदर, एक सूत्र नहीं मिला, एक स्टैंज नहीं मिला जिसमें ये जो आज के समय जो परंपराएँ चलती हैं, जो आज के समय बंधन चलते हैं, या जो आज के समय महिलाएँ गुलाम होके बड़ी हँसी से खुली खुशी से घूमती रहती हैं, जो ये हजारों प्रकार के बंधन और हजारों प्रकार के श्रृंगार के साथ में डूबी रहती हैं, ऐसी कोई वहाँ चर्चा नहीं मिली, ना ही वहाँ कोई परंपरा मिली, ना ही कोई तीज, ना ही कोई त्योहार, ना ही कोई व्रत। ये कमाल की बात है कि बुद्ध और बुद्ध से पहले बुद्ध के किसी साहित्य में ये चीज है ही नहीं। तो ये तो तय है कि महिलाएँ उस समय आजाद थीं, महिलाएँ गुलाम बाद में बनी हैं। और महिलाओं को गुलाम जब बनाया गया तो सबसे पहले काल्पनिक कहानियाँ लिखी गई हैं, उन तक, उनके कानों तक काल्पनिक कहानियाँ सुनाई गई हैं, और वो काल्पनिक कहानियों में एक भय पैदा किया गया, एक डर पैदा किया गया है और एक लालच पैदा किया गया है कि अगर ये वाली कहानी है तो इसमें उस औरत को बहुत ज्यादा कुछ मिला, और ये वाली कहानी है तो उसका पति जीवित रहा, ये वाली कहानी है तो उसके पति की लंबी आयु रही, ये वाली कहानी है तो उसमें उसके बच्चों की आयु लंबी रही, ये वाली कहानी है तो इसमें बहुत ज्यादा लाभ हुआ। ये सारी कहानियाँ पहले बनाई गई, फिर सुनाई गई, फिर इनकी लीला हुई। लीला का मतलब है पाली में हाव भाव, यानी कि नाटक और मंचन हुआ। तो लीलाएँ हुई, पहले तो टीवी था नहीं, पहले सिनेमा तो था नहीं, तो पहले नाटक मंडली हुआ करती थी, नाटक मंचन होते थे। तो ये ये हर प्रकार की लीलाओं के नाटक मंचन हुए और ये दिमाग में डाली गई। शुरू में महिलाएँ गुलाम नहीं थी, मगर उन कहानियों को दिखा दिखा के दिखा दिखा के फिर उनको प्रेरित किया गया और फिर वो कहानियों में ढलती चली गई और कहानियों में ढलती चली गई और वो उन काल्पनिक किताबों की कहानियों को सच मानते हुए उन्होंने अपने ऊपर रजाई की तरह ओढ़ लिया और आज तक नहीं छोड़ा। और इससे पहले कि बाबा साहब उनको छोड़ने के प्रेरित करते और बाबा साहब इसमें कामयाब भी हो गए, फिर दोबारा से कहानियाँ स्टार्ट हो गई। इस बार जो कहानियाँ आई वो पिक्चरों में आई और जिस बार जो कहानी आई वो टीवी सीरियल में आई। वही कहानियाँ दोबारा से बनारसी साड़ी साड़ी में लपेट के, वही कहानियाँ बहुत महँगे महँगे सेट्स बना के, बहुत महँगे महँगे सेट बना के, ज्वेलरी महँगी महँगी दिखा के, महँगे महँगे साज श्रृंगार और महंग महँगी महँगी बातें दिखा के फिर टीवी में और फिर मैगजीन जो आती हैं, जो पत्रिकाएँ आती हैं उसमें, और फिर उसके बाद जो पिक्चर आती हैं उसमें, और सीरियल तो हमारी महिलाएँ इतनी बुरी तरह से देखती हैं जिसका कोई जवाब नहीं। यानी अब आधुनिक लीलाएँ चल रही हैं, जो पुरानी लीलाएँ वो बाबा साहब की वजह से खत्म हो गई, समझ में आ गया कि ये सब आडंबर है, मगर दूसरा चल गया मामला और सारी महिलाएँ टीवी में, मैगजीन में और पिक्चरों में इन्वॉल्व हो गई और कंपटीशन हो रहा है। इसकी साड़ी मेरी साड़ी से महँगी कैसे, इसकी साड़ी, इसकी इसकी कार मेरी कार से छोटी कैसे, इसकी ये वाली ज्वेलरी ये कैसे, इसने इस फ़ंक्शन में ये पहना, इसने उस फ़ंक्शन में ये पहना, इसने ये व्रत किया, इसने ये तीज किया। जो रीति रिवाज कहीं दूर दूर तक सपनों में नहीं थे, वो टीवी ने और मैगजीन ने और पिक्चरों ने घर घर में भर दिए और उसमें हमारी सारी महिलाओं को दोबारा से लपेट दिया। महिलाएँ आज़ाद नहीं हो पाई और महिला अपनी आज़ादी को चाहती भी नहीं है, वो अपनी गुलामी एंजॉय कर रही हैं। उनको गुलामी एंजॉय करने में बहुत मज़ा आ रहा है। उनको ये समझ में नहीं आ रहा कि उनकी गुलामी के चलते चलते उनके बच्चे गुलाम हो गए, उनके सारे अधिकार चले गए, सब खत्म हो गया सिर्फ़ इस गुलामी की वजह से जिसका वो आनंद ले रही है। बुद्ध के समय या बुद्ध के बाद या ashok के समय या 400-500 साल पहले तक भी कहीं कोई ऐसे गुलामी के चिन्ह नहीं मिलते। कहीं नहीं मिलता साहित्य में कि कोई शादी बुद्ध ने कराई हो या भिक्खु ने कराई हो या किसी शादी में कोई फेरे पड़े हो या कुछ कुछ ऐसा हुआ हो या शादी के बाद लड़की घर छोड़ के जाती हो, कहीं कोई उदाहरण नहीं है। घर बसाना है, चाहे वो लड़की का है या लड़के का है, जहाँ भी है वो बसा लेते थे, कहीं कोई रिवाज नहीं है। जो प्रधान होता था, यानी कि माता प्रधान, मातृ प्रधान हमारी संखति होती थी, संस्कृति होती थी, कल्चर होती थी, उसमें माता घर के अंदर प्रधान होती थी। उस माता प्रधान कल्चर को ही बदल दिया और पिता पितृसत्तमक फादर वाली जो टेंडेंसी है जिसमें फादर प्रधान होता है, जिसको दो पैसे की अकल नहीं होती कि घर कैसे चलेगा, वो बाहर का काम करेगा या घर चलाएगा। औरतों के झगड़े में उसको डाल दिया। औरत बच्चे अपना चलाते रहे, माता माँ बेटी जो भी है, माँ बेटे जो भी हैं, वो अपना घर चलाते रहे, माता चलाया करती थी, बाहर के काम आदमी करता था। और ऐसा उल्टा खेल करा, ऐसा उल्टा खेल करा कि आदमी को उसमें फंसा दिया और मानसिक रूप से वो भी ऐसा ही हो गया। तो सारी की सारी महिलाओं को ये पता नहीं है, इसको कौन बताएगा कि आप ऐसी नहीं थी, इसको कौन बताएगा कि हम प्राचीन समय में, बुद्ध के समय में मानसिक रूप से गुलाम नहीं थे। इसे कौन बताएगा कि हम ये साज श्रृंगार और बनावट और इसमें जो हम अपना टाइम खराब करते हैं या इन परंपराओं में जो टाइम खराब करते हैं जो हमारी है ही नहीं, ये हमारी नहीं थी। इसको बताने के लिए महिलाओं को आगे आना पड़ेगा, क्योंकि महिलाएँ महिलाओं की बात सुनती हैं, आदमी को तो एम ही भगा देती हैं, कहते चुप हो जाओ, तुम्हारे बस की कुछ नहीं है, तुम्हारे अंदर अकल ही नहीं है। ऐसे कहकर उसे घर चलाना होता है, इसलिए बेचारा चुप करके वो अपना काम पर निकल जाता है। इसलिए महिलाएँ ही महिलाओं को जाग कर सकती हैं जागृत। पुरुष अगर करेगा तो मुँह की खा जाएगा, इसलिए हम कामयाब नहीं हो रहे, क्योंकि हमारे पास महिला जो बल शक्ति है वो कम है। इसका एक उदाहरण इस बात से है कि महिलाओं का जो संघ बना है, उस संघ में काम नहीं हो रहा है। महिलाएँ जो प्रोफेशनल तरीके से काम करना भूल गई हैं, जो पहले वो अपना प्रोफेशनल तरीके से काम किया करती थी, जब वो कुल माता होती थी, वो टेंडेंसी निकल गई उनके दिमाग से। उनको इस गुलामी में या जो दे दिया उसी में संतुष्टि का, क्योंकि उनको हज़ार तरह की फ़िल्में दिखाई जाती हैं, महिलाएँ तो बड़ी संतुष्ट होती हैं, बासी बचा कुचा खा लेती हैं, मिल गया तो खा लिया, नहीं मिला तो कोई बात नहीं, भूखी रह गई बेटे के लिए, पति के लिए, दादा के लिए, परिवार के लिए, मिल गया तो ठीक है, पहन लिया, नहीं तो कोई बात नहीं। वो इस इस तरह की कहानियाँ उनके दिमाग में डाली गई हैं कि उनका सारा बल जाता रहा और वो अपने बल को याद नहीं कर रही कि वो कभी पूरा देश चलाया करती थी। और बाबा साहब Ambedkar ने तो उनको देश चलाने का लिखित में डॉक्यूमेंट भी दे दिया जो संविधान है, और उसी के तहत में महिला प्रधानमंत्री बनी। तो वो बल उनको याद करना पड़ेगा और उस बल को याद करते हुए उनको अपने पास हमेशा एक पेन और एक डायरी रखनी चाहिए। उस डायरी में उनको देखना चाहिए कि हमारे कौन कौन सी आसपास महिलाएँ हैं, क्योंकि महिलाओं को महिला जोड़ सकती हैं, पुरुष नहीं जोड़ पाता। अगर पुरुष जोड़ चुका होता तो अब तक काम हो गया होता। पुरुष पुरुष को जोड़ ले वही भतेरा है, वो महिलाओं को नहीं जोड़ पाता। इसलिए महिलाओं को महिला जोड़नी पड़ेगी। तो हर एक महिला अपने पास एक डायरी, एक पेन रखे और अपने अपने ज़िले में, अपने अपने तहसील में, अपने अपने गाँव में जहाँ भी है वहाँ सक्रिय हो जाएँ, औरों को सक्रिय करें, क्योंकि महिलाओं का समण संघ जो बना है उसको खुद चलाना है, उनको खुद प्रूव करना है कि हमारी संख्या अगर मर्दों के बराबर है तो हमारी संख्या मर्दों के बराबर दिखाई देनी चाहिए। इसलिए वो अपने काम को शिद्दत से करना सीखें। अगर अपने बच्चों को बचाना चाहती हैं और नहीं बचाना चाहती हैं तो एक मानसी तो डॉक्टर बन गई, दूसरी मानसी डॉक्टर नहीं बनी। हज़ारों मानसियाँ हैं जिनको डॉक्टर बनना है, जिनको इंजीनियर बनना है, जिनको बहुत बढ़िया बढ़िया जॉब करना है, और सारी काबिल हैं। ऐसा नहीं है कि एक ही मानसी काबिल है, सारी की सारी मानसी काबिल हैं हमारी। उनके पास मौके नहीं है, उनके पास कॉलेज नहीं है। सरकार कॉलेज नहीं खोलने वाली है, सरकार तो कॉलेज बंद करेगी या प्राइ या प्राइवेट करेगी, ऐसा ही हो रहा है। तो सरकार कॉलेज खोलेगी नहीं और बच्चे हमारे काबिल हैं तो पढ़ाएगा कौन और पढ़ेगा कैसे? इसके लिए सरकार से आपको कहना पड़ेगा कि और स्कूल खोलिए, और कॉलेज खोलिए, और मेडिकल कॉलेज खोलिए, और इंजीनियरिंग कॉलेज खोलिए। इसके लिए आपको सरकार से कहना पड़ेगा कि आप फ़ीस कम करिए, हमारे बस की इतनी फ़ीस देना नहीं है। इसके लिए आपको सरकार को कहना पड़ेगा कि हॉस्पिटल और खोलिए। इसके लिए सरकार को आपको कहना पड़ेगा कि यूनिवर्सिटी और खोलिए, हमारे बच्चे पीएचडी करके बहुत आ रहे हैं। इसके लिए आपको सरकार को कहना पड़ेगा कि इंजीनियरिंग कॉलेज और इंजीनियरिंग का जो इंस्टीट्यूट है वो खोलिए, सरकारी नौकरी खोलिए। तो कहेगा कौन?
अगर आधी आबादी बैठी रहेगी, आधा जनबल बैठा रहेगा, तो आधा नहीं बैठा रहता है। अगर एक महिला घर में बैठ जाती है तो उसके दो बच्चे साथ बैठ जाते हैं, तो चार में से तीन हिस्से बैठ गए, तो एक हिस्सा रह गया जो मर्दों का है। इसलिए हम कामयाब नहीं हो पा रहे, क्योंकि हमारे तीन हिस्से बेकार पड़े हुए हैं और एक हिस्से पे हम ताकत लगा रहे हैं। और बाकी लोग क्यों कामयाब हैं पूरी दुनिया में? क्योंकि उनके सारे हिस्से कामयाब हैं। आप यूरोप को उठा लीजिए, यूरोप के अंदर अगर आप यूरोप के पुराने हिस्से में जाएंगे तो आप ये पाएंगे कि यूरोप के अंदर मारा मारी हुआ करती थी। आलू की फसल जो निकलती थी उस पर खूनम खान होता था कि तू आलू ज्यादा ले गया और मैं आलू ज्यादा ले गया, भुखमरी की हालत रहती थी यूरोप के अंदर। और यूरोप वालों ने जब काम करना शुरू किया और उनको समझ में आया कि हमें आपस में नहीं लड़ना चाहिए, इकट्ठा होना चाहिए, तब वो दुनिया में फैले। उनकी महिलाएं काम नहीं करती थी, हमारी महिलाएं काम करती थी। उन्होंने अपनी महिलाओं को काम करना सिखा दिया, उनकी महिलाएं बराबर काम करने लगी, तो उनकी फोर्स डबल हो गई। घर में आदमी भी काम कर रहा है, औरत भी काम कर रही है, तो देश डबल हो गया उनका। और हमारा देश जो डबल था वो आधा कर दिया। पहले हमारी महिलाएं सारा काम किया करती थी, जब समण संघ का नियम चलता था, जब बुद्ध के नियम चलते थे, जब बुद्ध से पहले समण संघ के नियम नियम चलते थे, तब महिला पुरुष बराबर होते थे, तो महिला पुरुष सारे काम किया करते थे, तो ताकत डबल थी। अब आधी हो गई। और आधी होने का कारण मैंने कई बार बताया है, क्योंकि जो बाहर से लोग आए वो महिला लेके नहीं आए, महिला सारी यहीं की हैं, इसलिए महिलाओं की कोई जाति नहीं होती और महिलाओं का कोई वर्ण भी नहीं होता। महिलाओं से इसीलिए महिलाओं को गुलाम बनाया गया, वरना कोई कारण नहीं था कि सारी महिलाएं गुलाम होती। आप ध्यान दो कि भारत की सारी महिलाएं गुलाम हैं। इसमें जितनी भी परंपरा है, जितनी भी बेड़ियां हैं, जितनी भी ये रीति रिवाज हैं, वो सारी महिलाओं के लिए हैं। क्या समण की हैं और क्या बमण की हैं। इससे ये प्रूव होता है कि महिलाएं सारी भारत की हैं। अगर सारी महिलाएं भारत की नहीं होती तो बमण के नियम जो महिलाओं में वो अलग होते और समण के जो महिलाएं उनके नियम अलग होते। ऐसा है नहीं, महिलाओं को सारे नियम एक सही हैं। और वो सारे नियम ये हैं कि आपको अपने मर्द की गुलामी करनी है, और गुलामी करने का संस्कार लगातार लगातार टीवी सीरियल, जो लीलाएं हैं, जो किताबें हैं पुरानी, जो प्राचीन हैं, जो कथाएं हैं, जो घर घर में एजेंट आके सुनाता है, वहां से हम मानसिक रूप से उनको गुलाम पाते हैं। इसलिए इस काम को जितनी तेजी से आप सीख लेंगी कि हमारी जो मानसिक गुलामी है वो कहाँ से है, तो आपको तोड़ना आ जाएगा। और अगर मानसिक गुलामी आप तोड़ लें तो उस पर ना रुकें, फिर आप औरों की मानसिक गुलामी तोड़ने का काम करें। इसलिए एक डायरी और एक पेन रखें और इसको ऐसे काम करें जैसे अफसर करता है ऑफिस के अंदर, एक एक चीज को ध्यान रखे कि कब मैंने कितना काम किया, किससे बात हुई, कैसे नहीं हुई। क्योंकि समण संघ में जो महिलाओं का है, अगर उसमें हजार महिलाएं आती हैं तो वो पुरुष से ज़्यादा होनी चाहिए, तब कामयाबी होगी। बाबा साहब ने ऐसा ही कहा है कि जिस समाज की महिलाएँ ज़्यादा जागृत होती हैं, मैं उसको जागृत मानता हूँ। और ये सच बात भी है, क्योंकि बाबा साहब जानते थे कि महिलाएँ हमारी पहले गुलाम नहीं थी। अगर महिलाएँ सारी जाग गईं तो पुरुष यानी जो नर हैं वो तो अपने आप ही जाग जाएँगे, फिर कोई भी उनको रोक नहीं सकता। फिर भारत में समण जितने भी लोग हैं उनके अधिकारों को कोई नहीं रोक सकता। हमारी तो सारी की सारी क्रांति यही रुकी पड़ी है। इसलिए महिलाओं से निवेदन है कि तीन दिन में संतुष्ट ना हो, अपनी संख्या बढ़ाएँ, अपना अधिकार पूरा लें और इसके लिए लड़ें और गुलामी जितनी हुई है उसका आनंद लेना बंद करें, आज़ादी की तरफ आएँ। ये पुरानी रीति रिवाज हमारी कोई नहीं है, सारे के सारे बराबर हैं, क्या नर और क्या नारी है। क्योंकि बुद्ध ने जो कहा है वो कहा है पुरुष पुगल्ला। पुरुष पुगल्ला का मतलब है कि दो पुरुषार्थ करते हैं उनका युग्म। पुरुषार्थ का मतलब है जो मेहनत करते हैं। पुरुषार्थ का मतलब पुरुष जो काम करता है उससे नहीं है पाली के अंदर। पुरुषार्थ का मतलब है कि जो बहुत ज्यादा कोशिश करता है मेहनत के काम करने की, जो चेतावनी वाला जो ऐसा काम होता है जिसमें चैलेंज होता है उस काम करने वाले की, उसको पुरुषार्थ बोलते हैं। और इस पुरुषार्थ में नर और नारी दोनों ही आते हैं, दोनों के लिए ही पुरुषार्थ बोला गया है और पुरुष भी दोनों के लिए ही बोला गया है पाली के अंदर। पुरुष का मतलब नर नहीं होता, इसलिए पाली से सीखें, बुद्ध से सीखें कि दोनों बराबर हैं और इसमें लग जाएं। डायरी उठा लें, पेन उठा लें, जुड़ें और जोड़ें तो हमारा बेड़ा पार हो जाएगा। और आपके 10, 20, 30 दिन हैं, इससे संतुष्ट ना हो, दिन आगे बढ़ाएं, तभी हमारी बात बनेगी। धन्यवाद।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
बुद्धं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Sangham saranam gacchami.
Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Buddham saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Dhammam saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Dutiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Buddham saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Dhammam saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Tatiyampi Sangham saranam gacchami.
Sadhu साधु साधु।